नमस्कार हलचल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हलचल पर संगरूर में धान की पनीरी को लेकर वापिस जाहरा ट्रेक्टर भाकडा नहर में गिरा तीन महिलाओं की हुई मौद जन्डियाला गुरू में अग्यात व्यक्तियों ने एक घर के गेट पर चलाई गोलियां पुलिस ने दो अग्यात लोगों के खिलाफ मामला किया दर्च जनंदर के अधीनाते गाउन लांबडा में हत्यार लेकर गूमते दिखाई दिये पांच व्यक्ति एक ही रात में चार चोरियों को दिया अंजाब और अब हल चल विस्तार से संग्रूर के हरीगड गिहला गाउं के नसदीक एक बड़ा हाथसा हो गया जिसमें खेत में धान लगाने के लिए ट्रेक्टर पर जा रहे है पर मजदूरों में से तीन मजदूर महिलाओं की भाकडा नहर में डूबने से मौत हो गई जबकि आसपास के लोगो और प्रशासन की और से नो लोगों को बचा लिया गया तीन महिलाओं की लाशें जो नहर में हैं उनको ढूणने के लिए गोतकोरों की मदद ली जा रही ह यहाथसा उस समय हुआ जब सभी मजदूर पास के खेत में से धान की पनीरी को अपने ट्रैक्टर पर लेकर जा रहे थे जब ट्रैक्टर नहर की पटरी पर आ रहा था तब ही अचानक यह घाथसा हो गया और ट्रैक्टर भाखणा नहर में जागिरा प्रापत जानकारी के अ मौके पर पहुंचे पुलिस अदिकारी ने कहा कि उन्होंने अपनी टीम में लगा दी हैं वे नहर में से डेट बोडी को तलाश रहे हैं और जो जक्मी हालत में थे उनको टोहाना के अस्पताल में भरती करवाया गया है संगरूर से हल्चल के लिए जस्वीर मान की खीज़ी के लिदेविक दस बार ज्याने पनीरी पाठ टे ट्रैक्टर ते लेकर जा रहे सिगे तो ट्रैक्टर था संतुलूम बिग्रम दे कार्ण ट्रैक्टर नहर लिछ लगिया जिस दे विच तेन न सादे प्रणदिया लेडिज ने जिडियों हो डूबगीया ने जिनना दी तलास ऐसी कर रहे हैं ते बाक्या नो सही सलामत असी कड लिया जिननो फॉस्पिटल लेके जान दी हॉस्पिटल ले गिया केड़े होस्पिटल घे ने किठे गे तो आने संग उस्पिटल लुना इक बार फोरास्टिट किता गया एक ग्या है डिया ट्रैक्टर नेर दे विच दुटा दे चैनल लेडी में नेिस दैवी नेरो विच दे परशाशन पहूंचा है आजिज़ वात इड़ी प्राइवेट क अगर एथी है गेने नहीं तब फिर जमें पहला भी हास्ता हैं दुरान बढ़ता है जन्दा देशी जुगा टाइप इट कंडा हुंदा हो कंडा मार के सी देखांगे भी यह थी वाड़ी है जी अपाँ इस टाइम पाखडा मेल लाइं थे खड़े हैं यह पेंड हरीकड गेलना थाना खनावरी देखांगे अनुस्वेरे तकरीबन 11-11 में प्राप्त हो इसी के थे मजदूरां दा प्रयाहा एक ट्रेक्टर एदे विच एड़ा पार्टी का सिगा तो इस तो बाद 10 मज बदमाशों की होसले दिन प्रती दिन बुलंद होते जा रहे हैं जिसके चलते जंडियाला गुरू में सुभे नौ पंतालिस पर जस्पाल सिंग निवासी खूश्री गुरू अर्जुन देव नगर बैरवाल नगर चंडियाला गुरू में मोटर सैकिल सबार अग्यात व्यक्तियों ने घर के गेट पर पांच गोलियां फायर कर फरार हो गए इस मोके पर DSP सुचा सिंग और SHO बलविंदर सिंग मोके पर पांचे और मामले की जांच में जुट गए इस समंद में जानकरी देते हुए घर के मुखी माहन सिंग ने बताया कि उनकी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है वे फरनीचर का काम करते हैं वे काम के लिए घर से बाहर गए हुए थे और घर में उसकी पतनी और दो चोटे बच्चे थे उन्होंने बताया कि उनके भाई ने उन्हें फोन कर बताया कि कुछ अग्यात व्यक्ति उनके घर के गेट पर गोलियां मार कर गए हैं और जब उसने घर आकर देखा तो गेट पर चार-पांच गोलियों के निशान थे इसलिए उन्होंने प्रशासन से मांग की है कि ऐसे गुंडा तत्वों पर नकेल कसी जाए वहीं ऐसे चो बलविंदर सिंग ने बताया कि उनकी और से मोटर साइकल सवार दो अग्यात व्यक्तियों के खिलाव केस रिजिस्टर कर दिया गया है और उनकी तलाश शुरू कर दी गई है इसके इलावा आसपास लगे CCTV कैमरों की फोटेज भी खंगाली जा रही है जड्य भी टो लो गुछा रहाका दो फद्यमा अखर कठी होगी घया जी जञा रासना गोली ज्लिया है आं जासे पाल का डगे जांद हमें को तो जाने के तो जाने के तेने जाने आने किया तो जाने लोग टी द्वाई लण गई आदमी दा कम ते गया बच्ची अंदर सी अन्ने वह आगे गोडी चिला गया एक दम्या ड़क्टर को द्वाई लिके आई या ते कोई पदा नी की हो या की नहीं कर दो अन्नोन बंदे आये मोटर सैगल ते जनने पांज फैर किते है ते ओन तफ्तीश कर रहे हैं बाकि जदो अपना हुएगा तब सामें लेगे आगे की कम कर दे को आ रहे हैं इना टेलर दा कम है टेलरिंग की पोट्च की लभाया है इना दे आले ब्यान लेने है जालंदर के अधीनाते गाउं लंबडा के गाउं निच्रा में उस समय दह्षत का महौल बन गया है जब गाउं में पांच अग्यात व्यक्ती हाथ में तेज़दार हत्यार लेकर घूमते दिखाई दिए जिनोंने एक ही रात में गाउं में चार चोरियों को अनजाम दिया इस समंद में जानकरी देते हुए पंचायत सदस्य हरनेक सिंग ने बताया कि सुबह तीन से चार बज़े के करीब पांच व्यक्ती जिनोंने अपने मूँ बांदे हुए थे और हाथों में तेज़दार हत की तोड़ कर दाखिल हुए और सोने की चैन आठ हजार रुपेयों की नकदी लेकर फरार हो गए और जाते हुए गाउं में लगे सीसी टीवी कैमरे भी तोड़ गए इस समंदी जब लामबडा थाना के से चो अमन सैनी से बात की गई तो उन्होंने कहा कि उन्हें सूचना म लेथी की गाउ निच्रा में पांच व्यक्ति हाथ में हत्यार लिए घूम रहे हैं जिनकी और से तीन घरों में वार्दातों को अंजाम दिया गया है फिलहाल पुलिस द्वारा मामले की जांच की जा रही हैं जालंदर से पंकज शर्मा की रिपोर्ट इतना बाइतरीक तड़के स्विरे पांच नौजमान आये मूह बनने सी उन्हें उन्हें आके पांच शार करानों टार्गट बनाया अपना ते उन्हें विच गरिल्लां तोड़के ताकिया थनी एंटर होगे फोला फलाई कीती है ते एक कार दे बिचो एक चाई नीत पांच चेक किता उन्हें वीडियो अपनियां लेके गया तो कर रहा है प्रताल लगे हम जादा कर जड़े बांद से के जहां कली लेडी सी जिना किसे गार देवेच उस्तरा ही होया है अधिक निचे ना काल स्वेरेक इनफरमेशन आई है कि पेंट नीच ना दे विच दो त इसी केमरे खंगाले से जिए उधिच पांच व्यक्ति अन पशाते जरने मूँ टक होए है वो इंटिफाई होया है जल्द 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 गिफ्तार कीता जाएगा उनन दे पाल कीती जा रही है क्योंकि साथे को फूटेज आगी है ते उन्हों पूरी फूटेज नो चेक की को गिराया चारा था तो टंकी में से 21 जिंदा कार्तुस मिले जिस कारण मंडी में रहते लोगों में दह्षत का महाल बन गया इस दोरान मजदूरों की और से पार्शद बीबी नेहा पम्मा के पती अमित पम्मा को फोन कर इसकी सूचना दी जिसके बाद मौके पर पहुंचे अमित पम्मा ने शहर के गणमान्य व्यक्तियों और पत्रकारों को मौके पर बुलाया और डियस पी फिलॉर जगदीश राज को सूचना दी जिसके बाद उन्होंने थाना फिलॉर के थानेदार सुभाश चंद्र को पुलिस करमचारियों के साथ बेच जिन्होंने जिंदा कार्तूसों को अपने कबजे में ले लिया जब इस समंद में थानेदार सुभाश चंद्र से बात की गई तो उन्होंने कहा कि ये कार्तूस पुराने हैं जिनकी जांच की जा रही है फिलॉर से पंकच शर्मा की रिपोर्ट सब्सक्राइब मिले ते असी उसी टाम में एस सब्सक्राइब मूवी बनू आती है ते जड़ा वस्मान असी आप जहां उन्होंना स्काफ कोई आंदा सब्सक्राइब सब्सक्राइब बिटीश करूँगा जो भी कारवी हो गये उस्क्राइब मुनू आप में पाजी ने फोगिता उंची नू पर देखना अई अम्रिसर की MTP विभाग ने शहर में बढ़ रही अवैद कलोनियों और वैद बिल्डिंगों को गिराया इस समन्द में जानकरी देती हुए ATP अरुन खर्ना ने बताया कि निगम कमिशनर संदीब रिशी के आदेश पर विभाग ने बिना किसी नक्षे के और विभाग की बिना मंजूरी के अवैद कलोनियों और वैद बिल्डिंगों के निर्मान को गिराया है इस दुरान विभाग ने जबाल रोड पर बने गोदामों और छे जगहें पर अवैद निर्मानों पर कारवाई की उन्होंने बताया कि अवैद तोर पर रिहाईशी एरिया में कमर्शियल प्लानिंग की गई जिसमें एक साइड पर पांच गोदाम बनाए गए हैं कलोनी के सामने बनाई गई आठ निर्मानों में तीन फिनिशिंग स्टेज पर हैं जिस पर विभाग द्वारा कारवाई की गई है उन्होंने कहा कि लोग कोई भी निर्मान शुरू करने से पहले नगर निगम से इसकी मंजूरी ले और नक्षा पास करवाएं अमरिसर से हल्चल के ल मेरे ते आंदे विचे एक लूनिया आई है ते मैं इंस्पेक्टर नूँ एदे ते कारवाई करन लिकेया सिगा ते उन्हें एदी आउडर लेके ते असी कल लेदी कारवाई करन गए मौके ते मौके ते पांच गुदाम बढ़े हैं ते विचकार सडग सी सडग दी साइड मेरे ते वी बखी निया पर यहां सी जिदे विचे जिदे तेन गुदाम जिनाचे जे फिनिशिंग दा कम मतलब होना सी का उन्हें ते कारवाई किती गई है जिदे पोस्तों मूर ले वी इंस्पेक्टर नूँ कहता वी इन दी डाकुमेंटों बंदेटे को लो लेके ते ए तहसील्दार और अरजी नवीस का नाम भी है विचलेंस के सिकरवाई पर तहसील्दार और अरजी नवीस तहसील कारेयले में नजर नहीं आई जिसको लेकर जब एस डिम सुनाम जश्पृत सिंग ने कहा कि सरकार से इस समन्ध में जो भी अदेश भी dB जेगी उसके तहत कार करवाई की जाएगी संग्रूर से हल्चल के लिए जस्वीर मान की रिपोर्ट मैंनु मेडिया दे मादे मुला ही पता लगया कि इस तरह दा कोई जड़ा लैटर वाइरल होया डेफिनेटली जए कोई गौर्मेंट वह देश आएगा ता डेफिनेटली हो ते जो भी कारवाई दुनिया की जानी मानी और प्रतिष्टत ऑस्टीरियाई फिटिंग प्रोडक्स निर्मान कंपडी ब्लम इंडिया की एमडी नदीम पटनी ने बताया कि फरनीचर फिटिंग इंडरस्ट्री में ये नंबर एक कंपनी है कंपनी की सफलता का साथ दशकों से भी ज्यादा का लंबा और गौरम में सफर रहा है उन्होंने ये बात सांचा करते हुए बेहद खुशी जहर की कि इस विश्व प्रसि कंपनी ने पंजाब में अपने कारोबार की शुरुआत की है जिसके चलते कंपनी ने जालंदर के वडाला चौंग के पास बलम किचन विला शोरूम की ग्रैंट ओपनिंग की कंपनी का पंजाब में ये पहला स्टोर है इस मौके पर सेल्ज डायरेक्टर इंडिया समीर आग्रत और माधव नाग्रत ने रस्मी तोर पर शोरूम का उद्गाटन किया उद्गाटन के बाद कंपनी के वरिष्ट अधिकारियों ने कंपनी के डिस्प्ले किये गए प्रोडक्ट को देखा इस मौखे पर शोरूम और प्रदीप इंटर प्राइजेस के एमची संदीप नागरत ने पत्रकारों से बाच्चित में जानने मने ब्रांड ब्लम के साथ जुडाव पर खुशी और गर्व महसूस किया। जालंदर से हलचल के लिए कैमरामेन नवीन की रिपोर्ट। सेल्स में भी ये वर्ल में नंबर वन है हमारा कोई भी प्रड़क और आॉटसोर्स नहीं होता है जब हम कहते हैं विए मेड इंऄ अस्टरिया अस्टरिया में ही बनते हैं हमारे वहाँपे आठ्ड प्लांत है और सारा प्रोडक्शन वहीं पर होता है देखिये जैसे यह आस्ट्रिया में बनता है ठीक है कॉस्ट वाइज अगर आप देखा जाए आज तो आप कोई भी यूरोपियन कंपनी या अमेरिकन कंपनी से कंपेर करेंगे तो वो कॉस्ट वही पे बैठेगा बलके बिकॉज हमारा प्रोडक्शन इतना हाई है तो अगर दूसरे कॉमपेडिशन आज आप मार्केट में लेंगे बहुत सारे ब्रैंड्स हैं जो अपने आपको यूरोपियन ब्रैंड्स कहेंगे पर सब मैनुफाक्चर चाइना में जाके करते हैं जैसे वैसे हमारा कोई मैनुफाक्चरिंग कहीं नहीं होता आउस्ट्रिया में भी होता है और हम सारे वो यूरोपियन ब्रैंड्स से कॉम्पेडिशन में प्राइज वाइज इद्दम बराबर हैं आपने सई सुना है आज भी यूरोप का सबसे बेस्ट जो शूव होता है वो इतली में होता है यह जो इतालियन आप सुने है यह डिजाइन रिलेटिद है जैसे कि शोटर की डिजाइन क्या होगे kitchen की डिजाइन क्या होगे इतली design related सबसे फेमस है hardware manufacturing नहीं वो जो Italian kitchen जो है वो जो यूस करते हैं वो हादवेस सब ब्लूम है आप अगर सबसे बड़े शो में कभी अतैन करेंगे जो होता है योरो कुचीना इतली में मिलान में होता है दो साल में एक बार अगर वहाँ पे 400 स्टॉल है तो 390 स्टॉल में आपको ब्लूम ही लगा हुआ दिखे लुधियाना बैंक डकैती के मामले में जहां सभी आरोपियों को पुलिस द्वारा ग्रिफतार किया चौचुका है वही इस मामले में लुधियाना जिले की पुलिस द्वारा बरनाला के गाउं ठीकरी वाला नस्दीक सर्च अपरेशन चलाया गया बरनाला के ठीकरी वाला रो पुष्टी लुद्याना पुलिस के डियास्पी मंदीप सिंग ने की है बर्नाला से हल्चल के लिए विनोध शर्मा की रिपोर्ट विश्व भर की आस्था से जुड़े वालमी की तीरत हस्थान का एक मामला सामने आया है जहां पर गत दिनों अमरिसर के जुला प्रशासन की और से लंगर हाल को ताला लगाने की शर्म नाक हरकत का विरोध वालमी की समाज के लोगों और अलग अलग धार्मिक जथे बंदियों की निताओं द्वारा किया चारा है जिसके तहत एक प्रशासन के खिलाफ रोश परदर्शन व्यक्त करते हुए इस घटना की निंदा की गी इस दुरान पत्रकारों को संबोधित करते हुए भगवान वालमी की पावन तीरत के राश्ट्रे परधान वपिंदर सिंग सोनू वालमी की टाइगर सेना चारंदर की नेता अजे खोसला और बाबा भीम राव अंबेटकर भलाई मंच के च्वेर्मेन ओंप्रकाश अनार्य ये ने बताया कि भगवान वालमी की पावन तीरत के साथ समुचे विश्व की धार्मिक भावनाई जुड़ी हुई हैं और वहां के कमजोर सराइं बोड के कारण प्रबंध पुक्ता रूप में नहीं चल रही जिस कारण जिला अपनिसर प्रशासन द्वरा वहां के लंगर हाल को ताला लगाया गया है और सिर्फ रवीवार वाले दिन ही लंगर लगाने की बात कही गई है जो की बहुत दुखदाई बात है इस सबंद में अगर प्रशासन ने जल्द कोई फैंसला ना लिया तो पूरा वालमी की समाज सडकों पर उतर कर शक्ति प्रदर्शन करने क जरूर निभाई अमरिसर से हल्चल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट बड़ी खुशी दिगाला कि जो साथा एक लंगर जो थे लंगर हाल देविच अमरिसर पावन वाली ते इस्तान पे चाल ला सी तो उसनों रोकिया गया सी और अज फिर दौरा दो लागू करवाया बाद करवाया उसनों सारे समुच्च समाज ने कटे होके वाज उठाई है और आज बहुत चोबी के अंटे बीचतन तो वाद आज दोवारा जना लंगर हाला खोल ले गया और हर रोज लंगर चलूगा विदान सबस सेशन में आडियाफ के मुद्दे पर बात करने वाले लहरा गगा से आप विधायक वरिंदर गोईल ने सुना में मीडिया से बात करते हुए बताया कि केंदर सरकार ने आडियाफ का 3622 करोड रुपया इस बिना पर रोक रखा है कि इसका सही उपयोग नहीं किया गया जबकि हकीकत में ये राशियाप सरकार के कार्यकाल में आई ही नहीं पिछली सरकारों ने अगर इसका सही उपयोग नहीं किया तो इसके लिए वो दो ना कि आप सरकार इससे पंचाब का विकास प्रभावित होता है इस तरह महला क्लिनिकों का 650 करोड रुपए को इसलिए रोक लिया कि आप सरकार ने डिस्पेंसरियों को महला क्लिनिकों का नाम क्यूं दिया उन्होंने कहा कि क्या लोगों द्वारा चुनी सरकार इतने छोटे फैसले भी नहीं ले सकती तो वहीं कॉंग्रेस के बाइकार्ट पर भी उन्होंने तंज कसा संग्रोड से हल्चल के लिए जस्वीर मान की रिपोर्ट देखो RDF Rural Development Fund एहे पंजाव दे पिंडा दे विकास दे लई एजरियां फसलां पैदा कर दे पंजाव कंक है जीरी है जो सारी फसलां दे एक RDF दा सिस्टम बने हो ऐसे तिनन परसेंट RDF, तिनन परसेंट मार्केट फीज, तिट्टाई परसेंट कमीशन एजेंट दे रूप दे विच आड़तिया नों मिल दा सिए एक हम पिछले चाली पंताली साल थे रेगुलर चल रहा सिए होना के इंदर दी सरकार ने च्छती सौ बाई करोड रपिया जिड़ा पिछले चार साल जियां फसलां दा RDF बन दा है तो सारा रोक के खड़े हो गया है ते अगे नों जो तैन्न परसेंट RDF होंदा सिए और बंद करता है सो किड़े बड़े मतलब दुख दी गल्ला है के ओ RDF जीड़े नल सारे पंजाब दा विकास होंदा सी ओ इनने रोक लिया की कहके रोक लिया के ए सही जगा खर्च नहीं होंदा साड़े होंदी ता मिले ही नहीं चार फसलां दा RDF सन दा मिले ही नहीं पसी किते गल्द है कि दे तब पिछली सरकार ने कीता है ओ दे लिए ओ जुम्मेवार ने सो RDF जड़ा रुक के है सरसर के इंदर सरकार दिया जड़ी ओ तक के शाही है तो सरकार दी बड़ी सपस्ट नितिया करॉप्शन दे होते जीरो टॉलरेंस है जो भी प्रिष्टाजार करेगा उते कार होनी निश्चे में और सारी इंटेलिजेंसी सारी बिजलेंस इस गलते लगी है कले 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 अब सरते ने गए कले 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 प्लिटीकल बनते ने गए कोई पामे किसे पार्टी दा होबे कुछ होबे कोई मतलु नहीं को एज ना सरकार किसे दे दवाइटा चुकेगी सरकार सही जालंदर के अधीनाते गाउन नंगल करार खा में पहला कबूतर बाजी का मुकाबला गाउं वासियोग से करवाया गया जिसमें पहला इनाम बिट्टू बरसाला दूसरा इनाम दीब खुलरा किंगरा तीसरा इनाम रसूलपूर ने जीता इस मौके पर प्रसेद समाज सेवक एवं आप नेता अजे कुमार पीवल ने विशेशरूप से उपस्तित होकर विजेता रहे प्रतिभागियों को सनमानित क इस मौके पर पम्मा बिटू बडाला, मोहन कृष्ण, रजिंदर कुमार, मटू बडाला, पम्मा सुची पिंड भी मजूद रहे जालंधर कैंट से हलचल के लिए कैमरामेन जतिन राजपूत की रिपोर्ट जोदा हजार और पक्खा दिता गया, जिट्चे कटवर चेतर पिंड़ा ने आके से हो दिता जी, और पूरे पिंड़ भूच जाला से हो थी, मैं अजे एक प्रदान दीब नगर तो जी, सारे पिंड़ बासिया था, और सारे लोग का था, तानवाद करता, देल देख रहें और आबंत में हल्चल की कतिविदियों पर एक नजर फिर से संगरूर में धान की पनीरी को लेकर वापिस जारा ट्रेक्टर भाखणा नहर में गिरा, तीन महिलाओं की हुई मौद जन्डियाला गुरू में अग्यात व्यक्तियों ने एक घर के गेट पर चलाई गोलियां, पुलिस ने दो अग्यात लोगों के खिलाफ मामला किया दर्च जन्डर के अधीनाते गाउन लांबडा में हत्यार लेकर गूमते दिखाई दिये पाँच व्यक्ति, एक ही रात में चार चोरियों को दिया अंजाम इसके साथ ही अब तक की गतिविदियां समाप्त होती हैं और तासा च्छानकारी के लिए देखते रहे हैं, हल चल झाल व्यक्ति